हेलो फ्रेंड्स आज मैं लेकर आई हूँ एक डेनिश थ्रिलर मूवी जिसका नाम है The Guilty और ये मूवी 2021 में रिलीज़ हुई थी। मूवी में काफ़ी सस्पेंस है जो हमें मूवी के एंड तक बांधे रखता है। ये कहानी एक पुलिस ऑफिसर जो के बारे में है, जो अपनी ड्यूटी के दौरान एक लेडी से फ़ोन पर बात करता है। कहानी शुरू होती है जहाँ कैलिफ़ोर्निया में काफ़ी बड़ी जगह आग लगी हुई है, जिसकी वजह से पुलिस के पास काफ़ी सारे कॉल्स आ रहे हैं। ऑफिसर जो पुलिस डिपार्टमेंट के इमरजेंसी सेक्टर में काम करता है और वो अपनी डेली की ड्यूटीज़ की तरह इमरजेंसी कॉल्स ले रहा था। इन्हीं कॉल्स में से एक कॉल पे एक आदमी उसे कॉल करके कहता है कि वो इमरजेंसी हेल्प चाहता है। उसकी बातें जानने के बाद उसे पता चलता है कि उस आदमी को एक प्रोस्टिट्यूट ने लूट लिया था। ऐसे ही कुछ और केसेस भी उसके पास आते हैं जिन्हें वो थोड़े बेमन से अटेंड करता है। साथ में दिखाया जाता है कि कल उसके एक केस का कोर्ट में ट्रायल है और एक जर्नलिस्ट काफ़ी दिनों से उसे बात करने की कोशिश कर रही है, पर वो उससे बात नहीं करना चाहता। जो कि एक्स वाइफ भी है और एक प्यारी सी बेटी जिनके साथ अब वो नहीं रहता। ना ही उसकी एक्स वाइफ उसे उसकी बेटी से मिलने देती है। इस बात से वो काफ़ी परेशान भी रहता है। अब जो के पास एमिली नाम की एक लड़की का कॉल आता है और वो थोड़ी दबी हुई सी आवाज़ में बात करती है। वो कॉल पर अपने बच्चे से बात करने के बहाने पुलिस से बात करने की कोशिश करती है, जो उसकी बात समझ नहीं पाता। तो उसे लगता है कि किसी ने शायद गलती से 911 को कॉल लगा दिया है तो वो फ़ोन रखने लगता है। पर तभी पीछे से एक आदमी की आवाज़ सुनाई देती है, जो कि एमिली को फ़ोन रखने को कहता है, जो उसकी आवाज़ सुनकर कॉल पर रुक जाता है और एमिली से बात करने की कोशिश करने लगता है। अब वो उससे पूछता है कि क्या उसको किडनैप कर लिया गया है तो एमिली उसे हाँ में जवाब देती है। और एमिली ने अपने बच्चे से बात करने के बहाने ही पुलिस को कॉल लगाया था। वो एमिली से सिर्फ़ हाँ या ना में जवाब देने को कहता है और ऐसे ही करके वो उससे उसकी लोकेशन जानने की कोशिश करता है। एमिली की बातों से उसे पता चलता है कि एक आदमी ने एमिली को वाइट वैन में किडनैप करके रखा है और वो उसे अब शहर से दूर लेकर जा रहा है। अब एमिली उस आदमी के आ जाने की वजह से फ़ोन कट करने लगती है तो जो उसे दोबारा फ़ोन करने के लिए कहता है। अब जो पेट्रोल पुलिस को कॉल करके उस वाइट वैन को ढूँढने के लिए कहता है, पर जब तक एमिली का कॉल नहीं आता, उसे ज़रा भी चैन नहीं पड़ता। अब हाईवे पर पुलिस को एक वाइट वैन मिलती तो है, पर वो सही वैन नहीं होती है। अब थोड़े टाइम में एमिली के नंबर की इन्फॉर्मेशन निकालने से उसे उसके घर की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। अब उन डिटेल से एमिली का सेल फ़ोन नंबर उससे मिलता है तो वो उस नंबर पर डायल कर देता है। ये फ़ोन एमिली की छः साल की बेटी एबी उठाती है। एबी फ़ोन पर रोने लगती है। वो बताती है कि उसकी मम्मी पापा घर पर नहीं है और वो अपनी माँ से मिलना चाहती है। जो बच्ची को जैसे तैसे करके चुप करवाता है। अब एबी का एक छोटा भाई भी होता है जिसका नाम ओलिवर है।
एबी अपने पापा का नाम हेनरी बताती है और वो बताती है कि उसके पापा उसकी माँ को अपने साथ लेकर गए हैं। अब अब जो एबी को अपने भाई के पास जाने को कहता है और साथ ही उसे ये भी कहता है कि वो जल्द ही उनके पास पुलिस भेज रहा है, जो उन्हें वहाँ से निकाल लेंगे और तब तक एबी अपने और अपने भाई का ध्यान रखे। साथ ही एबी अपने पापा हेनरी का फ़ोन नंबर भी उसे बताती है, जिससे जो को हेनरी की इन्फॉर्मेशन भी मिल जाती है। हेनरी की डिटेल्स निकालने पर उसे पता चलता है कि हेनरी के ऊपर पहले से ही असॉल्ट के केसेस चल रहे हैं। अब वो अपने डिपार्टमेंट में कॉल करता है और उनसे रिक्वेस्ट करता है कि उन बच्चों के पास कोई पुलिस ऑफिसर को भेजा जाए। पहले तो उसे डिपार्टमेंट से ना सुनने को मिलती है। अब वो बहुत बेचैन हो चुका था। इसके लिए वो एक दूसरे रूम में जाकर बैठ जाता है। वो चाहता है कि कुछ पुलिस ऑफिसर्स को बच्चों के पास भेजा जाए और साथ ही हेनरी के घर भी पुलिस जाकर छानबीन करे, पर बिना वारंट के ये भी इलीगल होता है। अब जो के एक दोस्त रिक का कॉल उसे आता है, जो उसे उसकी कल की हियरिंग याद दिलाता है, जो उसे कहता है कि वह थोड़ी देर में घर चला जाएगा। अब उसे एमिली की कोई खैर खबर नहीं मिलती। तब तक वो अपनी वाइफ को कॉल लगाता है, जो कि उस पर गुस्सा करने लगती है, क्योंकि अभी रात के दो बज चुके थे। अब उसके पास दूसरे कॉल्स भी आते हैं, पर वो उन्हें अटेंड नहीं करता। अब उससे रहा नहीं जाता और वो अपने नंबर से हेनरी को कॉल लगा देता है। वो हेनरी से बात करके उससे इन्फॉर्मेशन निकलवाने की कोशिश करता है। अब हेनरी से कुछ ज़्यादा पता ना लगने की वजह से वो सीधे ही उससे पूछ लेता है कि आखिर तुम एमिली को कहाँ लेकर जा रहे हो। ऐसा सुनते ही हेनरी फ़ोन कट कर देता है। अब वो अपने दोस्त को फिर से कॉल लगाता है और उसे हेनरी के घर जाने को बोलता है, ताकि वो जान पाए कि वहाँ क्या चल रहा है। तब तक एबी का फिर से जो को फ़ोन आता है और वो कहती है कि उसके दरवाजे पर कोई आया है, जो उसे गेट खोलने को कहता है क्योंकि अब यहाँ पर पुलिस पहुँच चुकी थी उन बच्चों को बचाने के लिए। पुलिस ऑफिसर जैसे ही बच्चों के पास पहुँचते हैं तो उन्हें पता चलता है कि ओलिवर सो नहीं रहा, बल्कि वो तो मर चुका है। किसी ने बड़ी ही बेरहमी से पेट में चाकू से वार कर कर उस बच्चे को मार दिया है। अब जो हेनरी को फिर से कॉल करता है और उसे अपने बेटे ओलिवर को मारने के लिए सरेंडर करने को कहता है, पर हेनरी ऐसा करने से मना कर देता है। तब तक रिक भी हेनरी के घर पहुँच जाता है और हेनरी के घर की छानबीन करने लगता है। अब फिर से एमिली कॉल करती है और वो रोते रोते कहती है कि हेनरी अभी बाहर गया है और वापस लौटकर वो उसे मार डालेगा। अब जो उसे चुप करवाने की कोशिश करता है, वो उसे उस वैन को स्टार्ट करने को कहता है, पर एमिली ऐसा नहीं कर पाती। अब वो एमिली को अपने आसपास चेक करने को कहता है कि कोई भारी चीज़ वहाँ पड़ी है क्या। एमिली को वहाँ पर ईंट मिलती है। वो उससे कहता है कि हेनरी जब वापस आएगा तो उसके सर पर तुम ये ईंट मारकर वहाँ से भाग जाना। इसके बाद एमिली धीरे धीरे कहने लगती है कि उसने ओलिवर को बचा लिया है, पर अब वो उठ नहीं रहा। वो कहती है उसने उसके पेट में ढेर सारे सांप निकाल दिए हैं, जिसके बाद वो उठ नहीं रहा है, पर वो जानती है कि ओलिवर ठीक है। उसकी ये सब बातें सुनकर जो काफ़ी सरप्राइज़ होता है, पर उसे थोड़ी ही देर में समझ आ जाता है कि ओलिवर को हेनरी ने नहीं, बल्कि एमिली ने मारा है, और उसे पता ही नहीं है कि उसने अपने बेटे को मार दिया है, क्योंकि उसकी मेंटल स्टेट ठीक नहीं थी।
इसके बाद हेनरी के आते ही एमिली उसके सर पर मारकर वहाँ से भाग जाती है। अब रिक का भी जो को फ़ोन आता है और वो उसे बताता है कि उसे वहाँ बहुत सारे पेपर्स मिले हैं, जिनसे पता चलता है कि एमिली एक मेंटल पेशेंट थी और हेनरी उसे हॉस्पिटल लेकर जा रहा था। तो एमिली ने ही अपने बेटे ओलिवर को मारा था, पर उसे उसके दिमाग में लगता है कि उसने ओलिवर को सांपों से छुटकारा दिलाया है। अब जो हेनरी को फ़ोन करके उससे बात करता है। हेनरी उसे सारी बात बताता है कि एमिली उसके सर पर मारकर वहाँ से भाग गई है। एमिली ने ही उसके बेटे को भी मार दिया है और उसकी मेंटल स्टेट बिल्कुल भी ठीक नहीं है। जो उससे कहता है कि वो उसकी हेल्प करना चाहता है। हेनरी उसे बताता है कि पैसों की कमी के कारण हेनरी को एमिली का इलाज बीच में ही रोकना पड़ा था और तब किसी ने भी उसकी हेल्प नहीं की। तो अब भला पुलिस उसकी हेल्प क्यों करना चाहती है? और इसी वजह से ये सब हो गया। काश कि उस वक्त किसी ने उसकी हेल्प की होती और अब वो खुद को भी नुकसान पहुँचा सकती है। हेनरी की बातें सुनकर जो काफ़ी परेशान हो जाता है कि मुसीबत के समय कोई किसी की मदद नहीं करता और इस बात से वो काफ़ी दुखी हो जाता है और अब वो हेनरी के पास भी पुलिस भेज देता है। अब फिर से एमिली का कॉल आता है और वो कहती है कि उसे समझ आ गया है कि उसने अपने बेटे को मार दिया है, इसलिए वो भी सुसाइड करके उसके पास चली जाएगी। जो उसे रोकने की काफ़ी कोशिश करता है और तभी वो एमिली को बताता है कि उसने भी एक 19 साल के लड़के को मार दिया था और उस पर इसका केस भी चल रहा है। वो गुस्से में था इसलिए उसने उस लड़के को मार दिया था। ये बताते हुए उसे अपने आप में बहुत गिल्ट होता है। उसे लगता है कि एमिली को जैसे ही सच पता चला उसने अपनी गलती मान ली, पर जो ने अपने दोस्त रिक को झूठी गवाही के लिए कल कोर्ट में बुलाया है और वो अपना सच एक्सेप्ट करने की हिम्मत नहीं रखता। तभी एमिली की तरफ़ से पुलिस की आवाज़ आती है, जिससे पता चलता है कि पुलिस अब एमिली के पास पहुँच चुकी थी। ये सुनकर जो को चैन की सांस आती है। तभी जो के पास उसकी कलीग आकर उसे बताती है कि वो बच्चा ओलिवर अभी ज़िंदा है और आईसीयू में है। ये सुनकर जो सरप्राइज़ होता है और उसे थोड़ी राहत भी मिलती है। तब वो कलीग उससे कहती है कि टूटे हुए लोग ही टूटे हुए लोगों को बचाते हैं। उसकी ये बात सुनकर जो सोच में पड़ जाता है और अब उसकी तबीयत खराब होने लगती है। उसे काफ़ी गिल्ट हो रहा था। अब सुबह के साढ़े छह बज चुके थे। वो अपने दोस्त रिक को फ़ोन लगाता है और उसे कोर्ट में सच बताने को कहता है। साथ में वो उस जर्नलिस्ट को भी कॉल लगाता है और उसे भी इंटरव्यू दे देता है। अगले दिन कोर्ट में जो को गिल्टी डिक्लेयर किया जाता है और उसे सज़ा सुनाई जाती है। न्यूज़ में भी जो के केस को दिखाया जाता है और इसी के साथ साथ हमारी मूवी खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको मूवी का एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो please don't forget to subscribe my channel. Bye bye.